हेलो स्टुदेंट्स, विल्कम टो वर अन्लेन स्टर्य यूटिप चैनल, आज हम लोग जो फिप नमबर का लेशन है, एक्सपाइशन फॉर्मुली वो स्टार्ट कर रहे हैं, हम लोग सबसे बेले क्या करेंगे, सेवन स्टेंडर्ड में जो बेसिक फॉर्मुली हमने पढ़ी थी, और बेसिक टर्म्स पढ़े थे, वो एक बार रिकॉल कर लेते हैं, देखो, फॉर्स्ट क्या है, वी हैव स्टुदीड दो फॉलोविं एक्सपाइशन फॉर्मुली इन प्रीवेस स्टेंडर्ड, प्रीवेस इस इक्सपाइशन दिये होगे, बीच में अगर प्लस साइन होगा इन ब्रैकेट स्काइशन होगा, तो हम लग ये फॉर्मुला यूज़ करेंगे, ओके, सेकेंड है, अभी देखो जो फॉर्स टर्म है, अब लोग ये फॉर्मुला यूज़ कर सकते हैं, ओके, अभी नेक्स देखो, एक चार्ट निकाला है, उसमें टर्म है, कोईफिशन्ट है, और वेरियाबल्स है, आप लोगों को टर्म दीई होगी, उसमें से कोईफिशन्ट एंड वेरियाबल्स पेचानने हैं, ओके, अभी देखो, ये जो है, ये चारों टर्म है, अभी देखो, कोईफिशन्ट मतलब क्या होता है, कि जिस भी नंबर से हम लोग मल्टिप्लिकेशन करते हैं, वो हता है, कोईफिशन्ट, और वेरियाबल्स मतलब जो अल्फाबेटिकल लेटर्स होते हैं, उसे हम क्या बलते है, वेरियाबल्स, फर्स्ट देखो, 11, M, N है, तो 11 क्या हुआ, coefficient, m and n क्या हुआ, variables, सेम देखो, यहाँ पे और यहाँ पे भी, यहाँ देखो, minus 9, coefficient है, x and y, variables है, x square y cube, variables मत लिखना, only, वो letters लिखना, x and y, ओके, अभी देखो, third में, 5 upon 6, coefficient है, फिर देखो, alphabetical letter कौन सा है, p, तो p हुआ, variable, अभी देखो, last example है, a, अभी यहाँ पे, कोई भी नंबर नहीं है, मतलब यहाँ पे, 1 से multiplication की होगी, क्योंकि, देखो, 1 multiplied by a, a आता है, तो 1 क्या हुआ, coefficient, and a क्या हुआ, variable, अभी हम लोग, 7th standard का last topic recall करेंगे, जो है, types of algebraic expressions, देखो, algebraic expressions के types होते हैं, first है, monomials, second है, binomials, third है, trinomials, fourth है, polynomials, देखो, mono मतलब क्या, single, by मतलब क्या, two, tri मतलब क्या, three, poly मतलब क्या, more than three, मतलब three से जादा, अभी देखो, monomials में three single term ही होगी, देखो, only single term है, ओके, binomials में two terms होंगे, देखो, first, second, first and second, trinomials में three terms होंगे, first, second, third, first, second and third, polynomials में three से ज्यादा terms होंगे, ओके, देखो, या फिर four terms है, one, two, three and four, या पिर five terms है, one, two, three, four and five, तो ये types आप लोग याद रखो, अब तक हमने जो भी पढ़ा, वो आप लोग अपके notebook में लिख लो, मतलब आप लोगों वो problem solve करने में आसायनी होगी, अभी हम लोग इस lesson का जो first expansion है, expansion of x plus a, x plus b, वो देखेंगे, तो देखो, x plus a and x plus b are binomials, ये दोनों binomials क्यों है, क्योंकि देखो, दोनों में two terms है, one, two, one, two, with one term in common, देखो, first term जो है, वो common है, देखो, x and x, let us multiply them, तो हम लोग क्या करेंगे, multiplication करेंगे, इस दोनों bracket की, ओके, तो चलो, multiplication करते है, देखो, x plus a multiply by x plus b, ये multiplication कैसी करेंगे हम लोग, first bracket की, जो first term है, उसके साथ second bracket की, जो second term है, उसके साथ second bracket की multiplication करेंगे, तो चलो multiplication करते हैं, देखो, x multiply by ये bracket, देखो, x multiply by x plus b plus a multiply by x plus b तो देखो, अभी हम लोग क्या करेंगे? x की multiplication, इस bracket के से याद करेंगे plus a की multiplication, इस bracket के साथ करेंगे देखो, x multiply by x, x square plus x multiply by b, xb हम लोग b x, b लेक सकते हैं plus a multiply by x, ax plus a multiply by b, ab is equal to अभी देखो, x square में से कविसा ही रहेगा plus, अभी इस दोनों की addition करेंगे, हम लोग x common निकालेंगे, तो bracket में क्या बचेगा? b plus a, हम लोग a plus b भी लेख सकते हैं a plus b and multiply by x, देखो, x common निकाला, तो bracket में क्या बचेगा? a plus b plus ab तो देखो, यह मैं फॉर्मूला मिल गया हम लोग फॉर्मूला लेक लेते हैं x plus a multiply by x plus b is equal to x square plus a plus b multiply by x plus ab तो आप लोग यह x function लिख लो, यह जो फॉर्मूला है वो learn करो and आप लेवर को यहाँ पर एक बात याद रखनी है कि first and second bracket में जो first term है वो हमेशा same होनी चाहिए ओके? देखो, यहाँ पर भी x है और यहाँ भी x है मलब यहाँ पर जो term होगी वो हमेशा same होगी तब हम लोग यह formula यूज कर सकते हैं तो चलो इससी related कुछ example solve करते हैं देखो, first example क्या है? x plus 2 multiplied by x plus 3 सबसे पहले हम लोग formula लिख लेंगे, देखो, x plus a multiplied by x plus b is equal to x square plus a plus b multiplied by x plus ab अभी अभी देखो, यह जो first term है वो same है, a की जगा पे 2 है, b की जगा पे 3 है देखो, x की जगा पे x ही है, a की जगा पे 2 है, b की जगा पे 3 है तो यह value हम लोग इस formula में रखते हैं, देखो, x plus 2 multiplied by x plus 3 is equal to x square x square ही है आएगा, plus a plus b, 2 plus 3 multiplied by x plus a multiplied by b, 2 multiplied by 3 अभी देखो, solve करते है, x square plus 2 plus 3, 5 x plus 2 multiplied by 3, 6 अभी देखो, second number का example देखते है, y plus 4 multiplied by y minus 3 formula में लिख लिए है, देखो, x की जगा पे क्या है, y, a की जगा पे क्या है, 4, b की जगा पे क्या है, minus 3 minus 3 केसे तो देखो, y minus 3 को हम लोग x plus b के फर्म में केसे लिखेंगे, देखो, y plus minus 3 देखो, x plus b के फर्म में बराबरा गया, तो b की जगा पे क्या है, minus 3 देखो, x की जगा पे क्या रहेंगे, अब लोग y, a की जगा पे 4, b की जगा पे minus 3 तो चलो solve करते हैं, देखो, y plus 4 multiplied by y minus 3 is equal to x square मतलब y का square, plus a plus b, 4 plus minus 3, multiply by x, मतलब multiply by y plus a multiply by b, 4 multiply by minus 3 अब आगे देखो, y square plus, 4 plus minus 3 मतलब क्या, 4 minus 3, 4 minus 3, 1 यह y, plus 4 multiply by minus 3, minus 12 अभी देखो, यह y square 1 जब multiplication में होता है, तो 1 हम लोग लिखते नहीं है, मतलब यहापे सिर्फ y आएगा अभी देखो, minus 12 है, मतलब यह plus का minus हो जाएगा समझाएगे, अभी हम लोग धर्ड नूमबर का एगजंबल सॉल करते हैं देखो, एगजंबल क्या है, t minus 3, multiply by t plus 1 देखो, x की जगा पर क्या है, t a की जगा पर क्या है, minus 3 b की जगा पर क्या है, 1 देखो, a की जगा पर minus 3 कैसे है t minus 3 को हम लोग x plus 1 के form में कैसे रखेंगे, t plus minus 3 देखो, a की वेल्यू क्या हो गई, minus 3 तो देखो, x की जगा पर हम लोग t रखेंगे, a की जगा पर minus 3 रखेंगे and b की जगा पर, 1 रखेंगे, तो चलों सॉल करते है, t minus 3 multiply by t plus 1 is equal to x square, मतलब t square plus, a plus b, मतलब minus 3 plus 1, minus 3 plus 1, multiply by x, मतलब multiply by t plus, a multiply by b, मतलब minus 3 multiply by 1 चलों सॉल करते हैं, देखो, t square plus, minus 3 plus 1, minus 2 multiply by t, plus minus 3 multiply by 1, minus 3 is equal to अभी देखो, t square, minus 2 t आएगा, ये plus का, minus हो जाएगा, minus 2 times t अभी देखो, यहाँ पर, minus 3 है, मतलब ये plus का, minus हो जाएगा, minus 3 अभी हम लोग, last example solve करेंगे, देखो, example क्या है, x minus 3 multiply by x minus 7 a की जगा पर क्या हैगा, minus 3, b की जगा पर क्या हैगा, minus 7 और x की जगा पर x ही है, देखो, x की जगा पर x ही रखेंगे, a की जगा पर minus 3 रखेंगे, b की जगा पर minus 7 रखेंगे तो चलो solve करते हैं, बेखो, x-3 multiplied by x-7 is equal to x square, मतलब x square ही आएगा, plus a plus b, minus 3 plus minus 7, minus 3 plus minus 7, multiply by x, x ये आएगा, plus a multiply by b मतलब minus 3 multiply by minus 7, चलो solve करते हैं, देखो, x square, plus, minus 3 plus minus 7, minus 10, multiply by x, plus, minus 3 multiply by minus 7, plus 21, अभी देखो, x square, अब यहाँ में minus है, तो यह plus का minus हुजाएगा, minus 10x plus 21, ओके, तो देखो, हमने 4 different types के example solve कर लिये हैं, जिसमें a and b की value, plus and minus में change हुई है, ओके, तो देखो, next video में हम लोग practice set 5.1 solve करेंगे, तो यह video अगर आप लोगों को अच्छा लगा होगा, तो like करो, इस video की link अपने friends के साथ share करो, and channel को subscribe करो, तक कि subscription में जाके आप लोग इस channel के सभी videos आसागी से देख सकोगे, ओके thank you so much for watching this video,